अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ Shami kabab की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये Shami kabab ना इतने टेस्टी बनने वाले हैं, अगर आप इस तरीके से बनाओगे, आपने अभी तक इस तरीके से बहुत कम वीडियो देखे होंगे। अगर आपने देखा भी होगा यूट्यूब में इसका वीडियो, तो इस तरह से बहुत काफ़ी कम लोग बनाते हैं। तो आज मैं आपको इसकी रेसिपी देने जा रही हूँ। तो चलिए हम इस रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने मटन ले लिया है, ये विदाउट बोन है, बोनलेस है। और यहाँ पे मैंने जो चना दाल होती है उसे मैंने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और अभी अच्छी तरह से मैंने इसे धो लिया है। और धोने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे, ये 50 ग्राम चना दाल थी, ये सोक होने के बाद थोड़ी ज़्यादा लगती है लेकिन ये सिर्फ 50 ग्राम है। इसमें दो मीडियम साइज़ के हम अनियन का इस्तेमाल करेंगे, बारीक कटी हुई। यहाँ पर मैं ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। अभी इसमें हम लौंग ऐड करेंगे, इसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है बहुत ज़्यादा। साथ ही में हम काली मिर्ची ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी इलायची ली है, जो लार्ज इलायची होती है वो, और छोटी इलायची है वो भी ले ली, हरी इलायची। साथ ही में सिनेमन स्टिक डाला है, दो तेज़ पत्ता डाला है मैंने, पाँच से छः लाल जो सूखी मिर्चें होती है उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे अच्छी तरह से वॉश करके। साथ ही में गरम मसाला ऐड करेंगे, इससे बहुत अच्छा कबाब में टेस्ट आता है। और रेड चिली पाउडर है। सॉल्ट जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हो। ये छः से सात जो है वो लहसुन की कलियाँ हैं और अदरक है, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही में हम इसमें तीन से साढ़े तीन कप पानी ऐड करेंगे। ये पानी इतने मटन के लिए इनफ है जितना मैंने लिया है। और इसे हम थर्टी मिनट्स के लिए कुक कर लेंगे, प्रेशर कुक कर लेंगे। थर्टी मिनट्स के बाद जब आप इसे ओपन करोगे तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। यहाँ पर मटन हमारा बहुत ही अच्छा कुक हो, हो जाना चाहिए, मीन्स गल जाना चाहिए। और यहाँ पर जो अनवांटेड चीज़ें हैं जैसे इलायची वगैरह, तेज़ पत्ता, दालचीनी, उसे मैंने निकाल दिया है। यहाँ पर मैं फ्राइड अनियन का यूज़ कर रही हूँ, हाफ कप है। आपने देखा होगा रेसिपी में बहुत सारे कैसे कैसे बनाते हैं। और ये जैसे आपके पास कुछ भी हो, ये पटैटो में मैशर हो कुछ भी, तो इसी तरह से मैंने ये दाल घोटनी का इस्तेमाल किया है। इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है, कुचलना है, मीन्स लाइक जो मटन है वो हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो जाना चाहिए, ब्लेंड हो जाना चाहिए। हम यहाँ पर आ, मिक्सर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो ये देखिए थोड़े टाइम के बाद आप जब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लोगे तो कुछ इस तरह से दिखेगा। इसे मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और ये ठंडा हो चुका है। ये प्रॉपर ठंडा होना चाहिए क्योंकि अभी मैं इसमें एग ऐड करूँगी।
तो यहाँ पर अभी मैंने इसमें एक ही एग इस्तेमाल किया है। आप एक अंडा इसमें डाल देना। और यहाँ पर मेरे पास कुछ ड्राई मिंट की लीव्स है और हरी जो मिर्चें होती है उसे मैंने बारीक कट के इसमें यूज़ किया है। आप भी इसमें डाल देना, इससे बहुत अच्छा तीखा सा टेस्ट आ जाएगा, स्पाइसी। और थोड़ा सा हम फ्रेश कोरिएंडर का इस्तेमाल करेंगे, हरा धनिया, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो इसे मैंने पीसा भी नहीं है, लेकिन ये कितनी अच्छी तरह से बन गया है। और इसे आराम से आपकी जो Shami kabab की टिक्की है ना वो बन जाएगी। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसे Shami kabab जो टिक्की होती है उसका शेप दे देंगे। और ये देखने में भी बड़ा खूबसूरत लग रहा है, आप देख सकते हो। इस तरह से हम इसे बना के रेडी कर लेंगे सारे कबाब्स को। और यकीन मानिए आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, क्योंकि ये बहुत ही खाने में मज़े के बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे कबाब्स को रेडी कर लिया है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा ऑयल का भी इस्तेमाल नहीं करना है, हम थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसी में इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये एक एक करके हम इसमें जितनी भी आपकी टिक्की जाए आराम से वो ऐड कर लेना। और इसे अभी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा कुकिंग प्रोसेस में, क्योंकि ये पूरे जो Shami kabab है हमने अच्छे से कुक कर लिया। सिर्फ इसमें हमें एक अच्छा सा कलर लाना है। इस तरह से ब्राउन कलर आ जाए आपका तो आप इसे निकाल लीजिएगा। तो ये मैंने निकाल लिया। मैं पास से भी बताती हूँ आपको, ये बहुत अच्छे बने थे, बहुत मज़ेदार बनते हैं। तो ये सारे कबाब्स को मैंने इस तरह से रेडी कर लिया है और मैं इसे तोड़ के भी बताती हूँ आपको। ये देखिए बहुत गर्म था इसीलिए, लेकिन ये खाने में बहुत टेस्टी बने थे। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। और मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू. अल्लाह हाफिज़।